दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक जो आपके मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे थेल्स प्रमेय का, यानी कि इस वीडियो में देखेंगे कि थेल्स प्रमेय होता क्या है और थेल्स प्रमेय को किस तरह से सिद्ध किया जाता है, क्योंकि दोस्तों थेल्स प्रमेय है वो आपके बोर्ड एग्जाम में हर एक बार पूछे जाते हैं। तो चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो देखिए दोस्तों, थेल्स प्रमेय को आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय भी कहते हैं। तो कहीं पर अगर आपको एग्जामिनेशन में आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय दिखे तो समझ जाना है कि थेल्स प्रमेय का ही बात किया जा रहा है। और दोस्तों थेल्स प्रमेय का इंग्लिश क्या होता है, थेल्स थ्योरम। तो देखिए थेल्स थ्योरम कहता क्या है, थेल्स थ्योरम कहता है कि यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को काटते हुए कोई रेखा खींचे तो वह अन्य दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है। दोस्तों फिर से पढ़िए, कहता है कि यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को काटते हुए कोई रेखा खींचे तो वह त्रिभुज की अन्य दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है। देखिए इसका मतलब क्या हुआ, उसको हम लोग फिगर से समझते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम लोग एक त्रिभुज का फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। तो देखिए त्रिभुज यहाँ पर पार लिए और इसका हम लोग नेमिंग कर देते हैं। देखिए यहाँ पर हो गया ए, उसके बाद देखिए यहाँ पर हो गया बी, यहाँ पर हो गया सी। अब देखिए दोस्तों कर रहा है कि एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को काटते हुए कोई रेखा खींचे तो हम बीसी के समांतर एक रेखा खींच देते हैं जो ए बी और ए सी को काट रहा है। तो देखिए कहता है कि अगर खींचे तो अन्य दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित कर दिया है। मतलब इसका अगर नेमिंग हम लोग डी और यहाँ पर ई कर दें, देखिए डी ई कर दें, तो जो ए डी होगा वो B D, sorry A D बटा बी डी होगा वो ए ई बटा ई सी के बराबर होगा। उसको हम लोग आगे देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर इसको अगर हल करने के लिए कहेगा तो इसको किस तरह से, सॉरी सिद्ध करने के लिए कहेगा तो इसको किस तरह से सिद्ध करेंगे। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे कि माना कि, सॉरी मान लिया त्रिभुज ए बी सी में, जिसमें बी सी के समांतर एक रेखा ए बी को डी पर तथा ए सी को ई पर प्रतिच्छेदी करती है। यानी कि दोस्तों देखिए त्रिभुज ए बी सी है जिसमें बी सी के समांतर एक रेखा, देखिए बी सी के समांतर एक रेखा डी है जो करा है कि ए बी को डी पर, देखिए ए बी को डी पर और ए सी को ई पर प्रतिच्छेदी करती है। देखिए ए सी को ई पर प्रतिच्छेदी करती है। देखो जिस तरह से हम फिगर ड्रॉ किए हैं उस तरह से यहाँ पर आपको लिख लेना है। तो जैसे ही लिख लेंगे इसमें आपको कुछ कंस्ट्रक्शन करना है। तो देखिए आपको कंस्ट्रक्शन क्या करना है, यहाँ से देखिए बी और ई को आपको मिला देना है। बी को मिला दिए और उसके बाद डी को और सी को भी मिला दिए। उसके बाद देखिए यहाँ से डी से हम लोग ए ई पर सब्जी ए ई या कहें या फिर ए सी कहें, इस पर हम लोग एक लंब खींचेंगे। देखिए यहाँ पर लंब खींच लिए और फिर ई से हम लोग ए बी पर एक लंब खींचेंगे तो यहाँ पर देखिए ये भी कोण होगा वो नब्बे डिग्री होगा। और देखिए इसका हम लोग नेमिंग कर देते हैं क्या चीज़, इसको हम लोग लिख देते हैं, इसको हम लोग एफ से सूचित करते हैं, एफ हो गया, और इसको हम लोग एन से सूचित करते हैं। देखिए यहाँ पर एन हो गया। अब देखिए कंस्ट्रक्शन जो किए हैं उसको यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे। तो देखिए सॉरी यहाँ पर सबसे पहले जान लीजिए कि सिद्ध क्या करना है। तो सिद्ध हमको करना है क्या चीज़, ए डी बटा बी डी बराबर ए ई बटा ई सी, मतलब कि जो ए डी बटा बी डी होगा वो ए ई बटा ई सी के बराबर होगा, ये हम पहले आपको बता चुके हैं। तो देखिए उसके बाद क्या करना है कि जो कंस्ट्रक्शन किए हैं उसको यहाँ पर लिख लेना है। तो देखिए यहाँ पर लिख लिए हैं कि B E comma C D को मिलाइए, मतलब कि देखिए यहाँ से बी ई को मिलाएं और फिर सी डी को भी मिला दिए। उसके बाद देखिए ई एफ लंब ए बी, यानी कि जो ई एफ है, देखिए यहाँ पर ई एफ है वो ए बी पर लंब है, और देखिए डी एन है वो ए सी पर लंब है। देखिए डी एन है वो ए सी पर लंब है। देखिए उसके बाद क्या करेंगे, जब इतना लिख लिए तो हमको क्या सिद्ध करना था, तो देखिए हमको सिद्ध करना था कि ए डी बटा डी बी बराबर ए ई बटा ई सी। तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग क्षेत्रफल निकालेंगे। तो देखिए सबसे पहले त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे, तो कौन सा त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे, तो सबसे पहले ए डी ई का निकालेंगे, मतलब देखिए ए, यहाँ पर देखिए ए डी ई का निकालेंगे। उसके बाद किसका निकालेंगे, बी डी ई का, मतलब कि बी डी ई का, और दोनों को हम लोग भागा दे देंगे। तो देखिए उसको हम लोग किस तरह से लिखेंगे, इस तरह से यहाँ पर लिख लिए। तो देखिए क्षेत्रफल त्रिभुज ए डी ई बटा क्षेत्रफल त्रिभुज बी डी ई। तो देखिए ए डी ई का क्षेत्रफल क्या होगा, तो आप लोग जानते होंगे कि क्षेत्रफल बराबर होता है एक बटा दो गुने आधार गुने ऊंचाई। तो यहाँ पर देखिए एक बटा दो लिख दिए, एक बटा दो हो गया, और गुने आधार। तो देखिए ए डी ई, मतलब कि देखिए यहाँ पर ए डी ई, तो इसका आधार कौन हो गया, तो ए ए डी हो गया आधार इसका। यहाँ पर लिख लेंगे ए डी, यहाँ पर लिख लेंगे ए डी। और देखिए उसका ऊंचाई कौन होगा, तो देखिए जो लंब होता है उसको हम लोग ऊंचाई कहते हैं। तो देखिए ए डी ई में लंब कौन है, तो ई एफ है, तो ई एफ लंब है, तो यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे ई एफ। देखिए यहाँ पर लिख लेंगे ई एफ। अब देखिए हम लोग यहाँ पर बटा देखते हैं। उसके बाद देखिए बी डी ई का क्षेत्रफल निकालना है। तो देखिए यहाँ पर बी डी ई का क्षेत्रफल निकालना है, तो एक बटा दो और गुने इसका आधार कौन है, देखिए बी डी ई का क्षेत्रफल निकालेंगे, इसका आधार कौन है, तो देखिए बी डी है, तो यहाँ पर लिख लिए क्या चीज़, बी डी। देखिए बी डी लिख लिए, और इसका ऊंचाई किस कौन होगा इस पर आपको ध्यान देना है। तो देखिए कोई त्रिभुज अगर इस तरह से है, देखिए आपको बता देते हैं कि कोई त्रिभुज अगर आपको कुछ इस तरह से एक त्रिभुज दिया हुआ है, और देखिए इसका ऊंचाई यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए इसका ऊंचाई अगर ही है और इसको नेमिंग कर देते हैं, यहाँ पर देखिए ये हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया और ये डी हो गया। और दोस्तों ये कौन है, वो नब्बे डिग्री है।
अगर आपको कहेगा कि ए सी डी का क्षेत्रफल निकालिए तो आप क्या करेंगे, सीधे करेंगे एक बटा दो गुने आधार इसका कौन होगा, सी डी होगा। तो यहाँ पर देखिए आधार करेंगे सी डी और ऊंचाई कौन होगा, तो ऊंचाई यहाँ पर ए बी है, तो यहाँ पर हम लोग ए बी लिखेंगे, मतलब कि इस तरह से होता है, इसको आप हमेशा याद रखिए। तो देखिए उसी तरह से आपको ऊपर अप्लाई करना है। तो देखिए वहाँ पर ऊपर ध्यान दीजिएगा त्रिभुज में, देखिए त्रिभुज यहाँ पर देखिए बी डी ई को ध्यान दीजिए, तो इसका आधार कौन है, बी डी है, लेकिन यहाँ कोण नब्बे डिग्री कौन बना रहा है, मतलब कि ई एफ बना रहा है नब्बे डिग्री, तो इसका ऊंचाई होगा कौन होगा, तो ई एफ होगा। तो यहाँ पर भी ई एफ लिखेंगे। इसको आप दोस्तों हमेशा ध्यान में रखिए, अगर यहाँ पर डी ई ले लेंगे ऊंचाई तो आपका जो हो जाएगा थ्योरम है वो गलत हो जाएगा, क्योंकि नब्बे डिग्री कौन बना रहा है, तो ई एफ बना रहा है, इसलिए ये जो त्रिभुज होगा बी डी ई, इसका जो लंब होगा वो कौन होगा, D D sorry E F होगा। तो इसको आप याद रखिए। तो देखिए इसमें जब हम लोग कैंसिल करेंगे तो एक बटा दो एक बटा दो कैंसिल हो जाएगा, E F E F cancel हो जाएगा, बच जाएगा क्या चाहिए, तो बराबर में बच जाएगा ए डी बटा बी डी, ए डी बटा बी डी बच गया। अब देखिए उसी प्रकार से क्या करेंगे, फिर से पुनः किसका क्षेत्रफल निकालेंगे, तो ए डी ई का, ए डी ई का क्षेत्रफल निकालेंगे और पुनः निकालेंगे तो देखिए डी ई सी का। तो इसको आप देखिए पुनः क्या करेंगे, तो पुनः उसी तरह से यहाँ पर लिख लेंगे, यहाँ पर देखिए लिख लेंगे पुनः इसी प्रकार क्षेत्रफल त्रिभुज ए डी ई, मतलब कि देखिए ऊपर थोड़ा सा कर देते हैं, देखिए यहाँ पर और थोड़ा सा ऊपर करना पड़ेगा, देखिए ए डी ई मतलब कि ऊपर वाला ही क्षेत्रफल लेना, ए डी ई ही लेना है और पुनः कौन लेना, सी डी ई लेना, मतलब कि यहाँ देखिए सी डी ई, अब इसका लेंगे तो देखिए फिर ए डी ई का क्षेत्रफल तो ऊपर आपको दिया हुआ है कि यहाँ देखिए एक बटा दो होगा और उसके बाद आधार कौन होगा, तो आधार उसका ए ही होगा। देखिए आधार कौन होगा, ए ही होगा, क्योंकि दोस्तों इस तरफ से ले रहा है तो आधार इसका कौन है, ए ही है। तो यहाँ पर लिख लिए आधार ए ई और देखिए ऊंचाई कौन होगा, तो देखिए ए यहाँ पर बढ़िया से लिख देते हैं ए ई, और इसका ऊंचाई कौन होगा, तो ऊंचाई देखिए यहाँ पर डी एन होगा। तो इसको आप ध्यान दीजिए, इस तरफ से भी ले रहा है तो यहाँ पर हो जाएगा क्या चीज़, डी एन, यहाँ पर डी एन लिख दिए और देखिए बटा होगा, बटा में फिर लिखेंगे एक बटा दो और आधार, आधार कौन है, सी डी ई का आधार कौन होगा, देखिए सी डी ई इसका आधार कौन होगा, तो इसका आधार होगा सी ई, आधार कौन होगा, सी ई होगा, तो यहाँ पर लिख देंगे सी ई, सी ई लिख दिए और गुना ऊंचाई। तो देखिए उसी प्रकार से जि, जि, जिस तरह से इसका ऊंचाई मतलब कि त्रिभुज यहाँ पर देखिए बी डी ई का ऊंचाई ई एफ था, उसी प्रकार से त्रिभुज D E C D E का जो ऊंचाई होगा वो कौन होगा, डी एन ही होगा। तो यहाँ पर लिख देंगे डी एन, यहाँ पर डी एन लिख दिए और देखिए यहाँ पर एक बटा दो एक बटा दो कट जाएगा, फिर डी एन से डी एन कट जाएगा, बच जाएगा क्या चीज़, तो यहाँ पर बच जाएगा ए ई बटा सी ई, ए ई बटा सी ई बच गया। और दोस्तों इसको हम लोग यहाँ पर देखिए इसको हम लोग समीकरण एक मान लेते हैं और इसको हम लोग समीकरण दो मान लेते हैं।
दोनों को मान लीजिएगा समीकरण एक और समीकरण दो। उसके बाद आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए, कह रहा है कि देखिए ये जो त्रिभुज है, यानी कि देखिए यहाँ पर जो बी, यहाँ पर देखिए बी डी ई जो त्रिभुज है वो किसके बराबर होगा, तो डी ई सी के बराबर होगा, मतलब सी डी ई के बराबर होगा। मतलब कि देखिए यहाँ से फिर ध्यान दीजिए, जो सी डी ई त्रिभुज है वो बी डी ई त्रिभुज के बराबर होगा, क्योंकि जो दोनों का आधार है, यानी कि जो आधार है बी सी है वो दोनों का सेम है और दोनों एक समांतर रेखा के बीच में, मतलब जितना इसका त्रिभुज होगा, सॉरी जितना ये त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा उतना ही इस त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा। तो उसको यहाँ पर हम लोग मेंशन कर देंगे। देखिए लिखेंगे, परंतु क्षेत्रफल त्रिभुज बी डी ई बराबर त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या चीज सी डी ई दोनों का बराबर होगा। और उसका कारण लिख देंगे, क्योंकि दोनों त्रिभुज समान आधार डी ई पर तथा समान समांतर रेखाओं डी ई तथा बी सी के मध्य स्थित है। देखिए दोस्तों यहाँ पर देखिए ये दोनों समान आधार पर है, मतलब कि बी सी आधार पर दोनों त्रिभुज है और जो दोनों दो समांतर रेखा मतलब कि बी सी और डी ई के मध्य में स्थित है, तो उसको भी यहाँ पर मेंशन हम लोग कर दिए। अब देखिए क्या देख रहे हैं हम लोग, हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि जो क्षेत्रफल है त्रिभुज ए डी ई और त्रिभुज बी डी ई बराबर क्या हो रहा है, तो जो ए डी ई का क्षेत्रफल है और सी डी ई का क्षेत्रफल है दोनों बराबर हो जा रहे हैं। यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखिए दोनों बराबर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर देखिए ए डी ई, यहाँ देखिए ए डी ई या बी डी ई का क्षेत्रफल कितना आया, तो ए डी ई बटा बी डी आया और यहाँ पर ए ई बटा ई सी आया। और चूंकि हम लोग देख रहे हैं दोस्तों कि देखिए ये त्रिभुज सेम है और ये त्रिभुज भी सेम है, इसलिए ये त्रिभुज का क्षेत्रफल और ये त्रिभुज का क्षेत्रफल है वो दोनों भी सेम होगा, क्योंकि दोनों उसी प्रकार से है। दोनों देखिए एक ही त्रिभुज को हम लोग लिए हैं, ए डी ई को ही बार दोनों दो बार हम ए डी ई को ही लिए हैं, मतलब कि ये त्रिभुज का क्षेत्रफल हम लोग दो बार लिए हैं तो दोनों बराबर होगा। और यहाँ पर भी मतलब कि डी ई बी का जो क्षेत्रफल होगा वो सी डी ई के बराबर होगा, वही को हम यहाँ उसी को हम लोग यहाँ पर लिख लिए हैं कि त्रिभुज ए डी ई बटा क्षेत्रफल त्रिभुज बी डी ई बराबर त्रिभुज क्षेत्रफल ए डी ई बटा सी डी ई, मतलब कि जितना इसका बराबर होगा उतना ही क्षेत्रफल इसका बराबर होगा। उसके बाद देखिए हम लोग क्या करेंगे, उसके बाद क्या होगा कि एक तथा दो से मतलब कि समीकरण एक और समीकरण दो पर ध्यान दीजिए कि समीकरण एक में देखिए यहाँ पर ये आया है और समीकरण दो में यहाँ पर ये आया है। तो देखिए दोनों को अगर मिलाएंगे तो हम लोग क्या पाते हैं कि ए डी बटा डी बी बराबर ए ई बटा ई सी। और दोस्तों यही आपको सिद्ध करना था, मतलब कि यही थेल्स थ्योरम है। तो चूंकि आप समझ गए होंगे कि इसी को आपको सिद्ध करना था और यहीं पर आपको क्या करना है, प्रूफ लिख देना है।
दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको नहीं समझ में आया तो एक बार फिर से देख लीजिए, एक बार फिगर से, एक मतलब कि एक बार फिगर को फिर से देखिए और अपने नोट कॉपी में इसको नोट कीजिए और जिस तरह से यहाँ पर आपको स्टेटमेंट लिखा हुआ है उसको यहाँ पर फिर से लिख लीजिए। तो चलिए स्क्रीनशॉट आप जल्दी से ले लीजिए। देखिए यहाँ पर इसका लीजिए, उसके बाद जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए और अपने नोट कॉपी में इसको नोट कर लीजिए। दोस्तों आपको इसी तरह से इसका प्रूव करना है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपको अगले वीडियो में।